हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मैं Gulfam and welcome back to my channel. तो यार आपको याद होगा कुछ दिन पहले मैंने एक ए वाली वन टीबी की हार्ड डिस्क ली थी और इस हार्ड डिस्क को लेने का मेन पर्पस ये था कि मुझे पता था कि कुछ ना कुछ दिन में मेरी जो laptop की इंटरनल हार्ड डिस्क है वो क्रैश होने वाली, क्योंकि ऐसा मेरे साथ दो साल पहले हो चुका था। मैं ऐसे रात में काफ़ी देर तक अपना laptop यूज़ कर रहा था, तो यूज़ करते करते अचानक से मेरा laptop बंद हुआ और खुला ही नहीं। तब उसके बाद जब दुकान पर ले गए तो पता चला कि इसकी हार्ड ड्राइव एकदम क्रैश हो गई है। लेकिन उस समय तो कैसे कैसे करके वो बन गई थी और उस समय बनवाने के बाद वो जो भी जैसा भी उस समय बनवाए थे उस समय से लेकर दो ढाई साल या उससे भी ज़्यादा तक हमारा कंप्यूटर चल गया। और दुकान वाले ने जिसने बनाया था वो बोले थे भैया कि ये बहुत ज़्यादा चार महीना छः महीना या उससे ज़्यादा एक साल के अंदर में एक क्रैश हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी, आपको नया हार्ड डिस्क लगवाना पड़ेगा। लेकिन मेरी हार्ड डिस्क दो साल से ज़्यादा चल गई, इसीलिए जब ज़्यादा टाइम हो गया था तब हमको पता था कि अब ये कभी ना कभी क्रैश हो जाएगी। उस laptop में मेरे बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डेटा थे, जैसे कई प्रोग्राम थे और कई अच्छे अच्छे वीडियोस थे, कई फ़ोटोज़ भी थे, पुरानी पुरानी मेमोरीज, और उन सबको मैं प्रिजर्व करके रखना चाहता था। इसलिए मैंने हार्ड डिस्क ख़रीदा था ताकि मैं उन सारे डेटा को इसमें कॉपी करके रख लूँ, क्योंकि जब हार्ड disk crash होती है तो उसके बाद कोई भी डेटा मिलना एकदम समझ लीजिए मुश्किल नामुमकिन सब हो जाता है। जो भी डेटा है पूरा का पूरा गायब हो जाएगा, नहीं मिलेगा कुछ भी। अब वो laptop जब से यूज़ कर रहे थे यानी चार पाँच साल से, तब का पूरा डेटा उसमें पड़ा हुआ था, वन लगभग पाँच सौ जी बी डेटा था उसमें। तो इतना डेटा अगर मेरा लॉस होता तो बहुत ज़्यादा अच्छा खासा लॉस होता है और मैं ऐसा चाहता नहीं था, इसलिए ये हार्ड डिस्क खरीद के सारा डेटा इसमें पेस्ट कर लिया था। उसके बाद जब इसमें पूरा डेटा पेस्ट कर लिए तो पूरा laptop मेरा खाली हो गया था। उसके बाद laptop तो थोड़ा फास्ट हो गया था, लेकिन जब इसमें पेस्ट कर ली उसके एक महीने बाद, एक महीने में भी सही से नहीं हुआ ये हार्ड डिस्क लिए। उसके बाद ही कल अचानक से शाम को चलते चलते laptop में अचानक से बंद हुआ, चल ही रहा था, मैं कुछ काम कर रहा था, बंद हुआ, उसके बाद खुला नहीं। ऑन करने पे सिर्फ बता रहा था हार्ड डिस्क नॉट इंस्टॉल या ऐसे कुछ बता रहा था। अभी मैं आपको वो वाली स्क्रीन दिखाऊंगा तो आप समझ पाएंगे कि कैसा एरर आ रहा था।
अभी देखिए जैसे मेरा laptop टर्न ऑफ है ना, अब इसको ऑन करने के लिए पावर बटन जैसे ही प्रेस करते हैं तो देखिए डेल अभी लिख के आ रहा है ना, यानी laptop स्टार्ट हो रहा है। लेकिन अब आगे देखिए क्या बताता है। थोड़ी देर बाद जब बूट हो जाता है तो लिख के स्क्रीन पे आता है इनिशलाइजिंग स्टोरेज ना, और थोड़ी देर तक स्क्रीन ऐसे इनिशलाइजिंग स्टोरेज पे रुका रहता है। लेकिन इसके बाद जो स्क्रीन आती है उस पर बस डायरेक्ट ऐसे लिख के आता है। इस पर देखिए सबसे ऊपर लिखा गया प्रोडक्ट नेम, उसके नीचे सिस्टम बायोस, उसके नीचे सर्विस टैग, उसके नीचे ई पी एस से लिखा गया। ये सारी चीज़ें लिखने के बाद नीचे लिख रहा है हार्ड ड्राइव नॉट इंस्टॉल्ड. यही मेन प्रॉब्लम है, यानी ये जो बूट हो रहा है, बूट होने के बाद हार्ड डिस्क इसको लोड लेना चाहिए था ताकि जिससे ओएस चल सके। अगर हार्ड ड्राइव लोड नहीं हो पाएगा तो ओएस अपना फंक्शन कर ही नहीं पाएगा, इसीलिए laptop कुछ नहीं कर पा रहा। ठीक है, हार्ड ड्राइव नॉट इंस्टॉल, लेकिन जबकि इसमें हार्ड ड्राइव लगा हुआ है। अब इसके बाद अगर हम यहाँ पर नीचे दिख रहा है कंटिन्यू ना, अगर इसको कंटिन्यू पे हम क्लिक करते हैं तो देखिए क्या होगा। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही देखिए सिस्टम तुरंत अपने आप टर्न ऑफ हो जा रहा है, इसके अलावा कुछ भी हो नहीं रहा है।
अब ये जो अभी टर्न ऑफ हुआ है, अगर इसको हम फिर से टर्न ऑन करें तो फिर से वही सेम प्रॉब्लम आएगी, फिर से वही सेम इंटरफेस आएगा और कंटिन्यू करते पूरा laptop एकदम ब्लैंक हो जाएगा, यानी स्विच ऑफ हो जाएगा। अब इसका प्रॉब्लम सॉल्यूशन सब हमको पता है, इसीलिए ज़्यादा घबराने की बात नहीं। बस हार्ड ड्राइव अगर हार्ड डिस्क हम इंस्टॉल करवा दें तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। कंप्यूटर में मेरे और कुछ भी नहीं हुआ, बस एक इसके अंदर इंटरनल हार्ड स्टोरेज जो होता है उसी को चेंज करना है। अब हार्ड डिस्क चेंज करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो हम हार्ड डिस्क लगा लें या तो SSD लगा लें। अब दोनों में बहुत ही डिफरेंस होता है, इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया था difference between hard disk and SSD। अब SSD क्या होता है ना, हार्ड डिस्क के काफ़ी फास्ट होता है, क्योंकि जो हार्ड डिस्क होता है, अभी मैं दिखाता हूँ आपको, जो इंटरनल हार्ड डिस्क होता है वो कुछ इस प्रकार का होता है, देखिए ऐसे होता है ना, इतना पतला सा ऐसे होता है। और जो एक्सटर्नल हार्ड डिस्क होता है वो देखिए इतना मोटा सा ऐसे होता है ना। ये इंटरनल है जो laptop के अंदर लगता है और ये एक्सटर्नल है जो हम लोग बाहर से यूज़ करते हैं, ठीक है। तो हमारे laptop में यही अभी लगा हुआ है और यही ख़राब हो गया है। अभी जो हार्ड डिस्क होता है ना, इसमें कुछ मूवमेंट होता है, कुछ कुछ मैकेनिकल पार्ट्स होते हैं जो मूव करते हैं, जिसके मूव करने से ये जल्दी ख़राब होने की संभावनाएं रहती हैं और ये थोड़ा स्लो भी हो जाता है क्योंकि इसमें मूवमेंट्स ज़्यादा होते हैं ना, इसीलिए इसकी स्पीड जो होती है, इसका परफॉर्मेंस जो होता है थोड़ा सा स्लो होता है। अब यहीं पर अभी जब ये मेरा ख़राब हुआ ही है, अगर इसी वक्त हम अपने laptop में SSD इंस्टॉल करवा लें तो मेरे laptop की स्पीड, परफॉर्मेंस सब कम से कम काफ़ी बढ़ जाएगा। तो ये तो थोड़ा सस्ता आता है, लगभग पैंतालीस सौ या पाँच हज़ार के पाँच हज़ार के नीचे ये आ जाएगा ना वन टी बी का हार्ड डिस्क। लेकिन अगर हमको वहीं SSD इंस्टॉल करवाना हो तो SSD बहुत महंगे आते हैं, SSD डबल प्राइस पे आते हैं सीधा। तो वन टी बी का SSD तो लगवाएंगे नहीं क्योंकि उतना हमको ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हमारे पास एक्सटर्नल वन टी बी का हार्ड डिस्क खुद ही है। जो भी डेटा हमको एक्स्ट्रा स्टोर करना होगा इसमें स्टोर कर लेंगे। इसीलिए अब हम लगवाएंगे SSD और एक सौ बीस जी बी का, एक सौ बीस जी बी से स्टार्टिंग होता है, यानी मिनिमम हम लोग एक सौ बीस जी बी SSD लगवा सकते हैं। और एक सौ बीस जी बी का SSD लगभग आपको बाईस सौ या पच्चीस सौ के अंदर आ जाएगा। उसके बाद आता है दो सौ चालीस जी बी, दो सौ चालीस जी बी तीन हज़ार से लेकर चार हज़ार के बीच में आता है। आप जो दुकान वाले से जैसे आप बार्गेन कर लें, जितने में दुकान वाले आपको दे दें ना, जितने में वो सेटिस्फाई हो जाएँ, तो तीन हज़ार से चार हज़ार, कोई कोई दुकान वाले होंगे आपसे उससे भी ज़्यादा ले लेंगे, लेकिन आप थोड़ा प्राइस अच्छे से पता करेंगे तो आपको सही प्राइस में मिल जाएगा तीन से चार हज़ार के अंदर में। तो SSD लगवाने का हार्ड डिस्क की अपेक्षा SSD काफ़ी फास्ट रहती है और वो काफ़ी ज़्यादा रिलायबल भी होती है और उसका टाइम ड्यूरेशन भी इससे ज़्यादा होता है। जैसे ये मेरा अगर हार्ड डिस्क जो है ये जितना दिन चला होगा, लगभग चार या पाँच साल, पाँच साल चला है ना, SSD यहीं पे उससे ज़्यादा, उससे डबल या डबल से थोड़ा सा कम तो चलेगा ही पक्का, और हीटिंग इशू थोड़ा सा कम हो जाता है, स्पीड तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। तो अभी मुझे क्या करना है, दुकान पे चल के अपना ये वाला हार्ड ड्राइव जो अभी मेरे laptop में लगा होगा उसको निकाल के उसके जगह पर नई SSD इंस्टॉल करवाना है। तो SSD इंस्टॉल करवाने के लिए SSD भी कई कंपनी की आती है, जैसे सीगेट की, मेरे में जो अभी हार्ड डिस्क लगा हुआ है वो सीगेट का लगा हुआ है। तो SSD भी कई कंपनियों की आती है, जैसे किंगस्टन की आ जाएगी, सैमसंग की आ जाएगी, सीगेट की आ जाएगी, और डब्ल्यू डी की आ जाएगी। हमको लगवाना डब्ल्यू डी का ही है क्योंकि डब्ल्यू डी थोड़ा सा रेप्यूटेड ब्रांड है और हम जो एक्सटर्नल हार्ड डिस्क लिए हैं ये भी मेरा डब्ल्यू डी का ही है, इसको यूज़ करें, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस भी मिल रहा है। तो इंटरनल SSD भी हम कोशिश करेंगे कि हमको उसी डब्ल्यू डी कंपनी का मिल जाए। तो अभी दुकान पे चल के उसको इंस्टॉल करवाते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। तो भैया फाइनली हमारे laptop में S S D W D की दो सौ चालीस जी बी की SSD इंस्टॉल्ड हो गई थी। पहले हम लगवा रहे थे एक सौ बीस जी बी का, लेकिन फिर सोचे एक सौ बीस जी बी तो बहुत ही कम होती है। वैसे मुझे स्टोरेज की एकदम ज़रूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी एक सौ बीस जी बी बहुत कम होती है, क्योंकि उसमें से लगभग निन्यानवे या सौ जी बी तो लोकल सी को दे देंगे सिस्टम सॉफ्टवेयर के लिए। उसके बाद अगर देखेंगे तो बचेगा हमारे पास सिर्फ बीस जी बी। फाइनली देखा जाए तो ऑपरेटिंग सिस्टम ही लगभग चालीस पचास जी बी ले लेता है। उसके बाद जो भी एप्लीकेशन हम लोग डाउनलोड करना चाहेंगे उसको भी थोड़ा सा अच्छा खासा स्पेस चाहिए और स्पेस खाली भी रहना चाहिए किसी भी एप्लीकेशन को एकदम स्मूथली परफॉर्म करने के लिए। इसीलिए सोचे चलो भले स्पेस की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा स्पेस बढ़ा लेते हैं। तो दो सौ चालीस जी बी की SSD इंस्टॉल करवा ली, इतना हमारे लिए एकदम सफिशियंट है। अब ये जो SSD का बॉक्स है देखिए कुछ इस प्रकार से आप देखे होंगे उस क्लिप में। अब इसमें जो प्राइस मेंशन्ड है ना, इस, इसके पीछे लिखा है इसका प्राइस फोर्टी थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो फोर्टी थ्री हंड्रेड आपसे दुकान वाले ले सकते हैं, लेकिन अगर आप किसी अच्छी शॉप पे लेंगे तो आपको चार हज़ार से नीचे तीन हज़ार से ऊपर मिल सकता है, ठीक है। तो आप थोड़ा सा अच्छे से बार्गेन करेंगे तो दो सौ चालीस जी बी की आपको तीन से चार हज़ार के बीच में पैंतीस सौ के अंदर भी मिल सकता है अगर अच्छा दुकान वाला है तो। कोशिश करें अगर आपको, अगर आपके नियर बाई कहीं पर अगर रिटेल होलसेल की दुकान है तो उस पर से जाके लेंगे तो आपको पक्का सस्ता मिलेगा। तो मेरे laptop में अभी लगा था ए वाला पाँच सौ जी बी का इंटरनल हार्ड डिस्क, ठीक है। ये हो गया, इसका मैन्युफैक्चरिंग डेट इस पर लिखा है दो हज़ार पंद्रह, ये दो हज़ार का बना था, अभी 2020 चल रहा है, यानी पाँच साल पूरा ये मेरा हार्ड डिस्क चला। और इसको तो भाई साहब बहुत ही रगड़ के हम चलाए, मेरे हाथ में ये <laughs> थोड़ा सा ज़्यादा इस्तेमाल हो गया है, लेकिन फिर भी पाँच साल चल गए। बीच में एक बार क्रैश हुआ था, बनवाए थे, फिर चल गया, लेकिन अब इसका लाइफ पूरी तरह से एंड हो गया था। इसमें जितना डेटा था मैंने सब अपने हार्ड डिस्क में कॉपी कर लिया था, लेकिन फिर भी दो चार छः दस दिन का डेटा इसमें बचा हुआ था, वो नहीं मिल पाया, वो पूरा लॉस हो गया। तो ये हार्ड डिस्क पूरी तरह से नाकाम हो चुकी है। अब इसकी जगह पे अब ये देखो यार ना, इतना मोटा इतना वजन है, उसकी जगह आप जो SSD देखे होंगे उस क्लिप में जो मैंने दिखाया था दुकान पे आपको, उसमें ना SSD हाथ में पकड़ने पे दोनों का ना बहुत ज़्यादा हल्का लग रहा था। SSD हल्का होता है, ये वाला भारी होता है। तो अब मेरे जो भी सॉफ्टवेयर थे, जो जो मैं यूज़ करता था, सब डिलीट हो चुके हैं। अब मुझे सब अपने सिस्टम में नए नए सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने पड़ेंगे। और वैसे जब ये ख़राब नहीं हुआ था तब भी मेरा मन कर रहा था यार ख़राब हो जाए ख़राब हो जाए, मुझे SSD लगवाना था, क्योंकि SSD फास्ट काम करता मुझे पहले से पता था, और इसीलिए मुझे वो लगवाना था क्योंकि सिस्टम की परफॉर्मेंस बढ़ानी थी। तो अपने आप ही ख़राब हो गया, अब लग भी गया। इसीलिए सोचे ये प्रॉब्लम हो सकती है, आपके साथ भी हो सकती है, हम आपको भी बता दें, अगर आप laptop यूज़ करते हैं तो कभी ना कभी ये प्रॉब्लम में भी आप भी फेस कर सकते हो। तो laptop पे कभी भी लिख के आए हार्ड डिस्क नॉट इंस्टॉल्ड, तो उसको एक दो बार चेक करें, अगर एक दो बार में नहीं हुआ तो समझ लीजिए आपकी हार्ड डिस्क गई। अगर आपको हार्ड डिस्क नया लगवाने का सिचुएशन आए तो आप हार्ड डिस्क की जगह SSD प्रीफर करें, क्योंकि SSD उससे अच्छी होती है। सो ये थोड़ा सा टेक्निकल वीडियो हो गया। आई होप कि आपको ये सारी बातें समझ में आई हों।